दोस्तो मेरा चैनल जैक अबॉल ट्रेट्स में आप सबको फिर से स्वागत है जैसे आप पिछली वीडियो में आपने देखा होगा कि मैंने दो इंक्यूबेटर बनाये थे और दोनों में मैंने कुछ 60 असिल के अंडे और एक इंक्यूबेटर में 30 आराई यार और 30 बनराज क अंडे डाले थे तो अभी 21 दिन बाद बच्चे निकल चुके हैं और हमने बच्चों को ब्रूडिंग में डाल दिया है तो यह देखिए आप यह दो दिन दो तिन दिन का चूजा यह सब ब्रूडिंग ब्रूडर में हैं और करीब 80 परसंट हैचिंग हुआ है जो की बेस्ट हैचिंग रेट है क्योंकि जो अच्छे इंक्यूबेटर गवर्मेंट का है या फिर जो रेडिमेट इंडर्स्रियल इंक्यूबेटर है उसमें भी 80% रिजल्ट ही आता है और उससे ज़्यादा रिजल्ट पाना मुम्किन नहीं है कोई-कोई इंक्यूबेटर में र 80% रिजल्ट आता है तो अभी देखे ये बच्चे जो है ये करीब दो से तिन दिन के हो गए है इसमें असिल भी है रेड आइलांड रोड के बच्चे भी है और बनराज के बच्चे भी है तो फिलाल ये तो जो एक्स्परिमेंटल बिस्टिस पर हमने जो इंक्यूबेटर म के लिए हम इसको सेल करने वाले हैं तो जिनको चाहिए ये बच्चे तो हमको कंटार्ट कर सकते हैं हमारे फोन नंबर में मैं आखिर में मेरा फोन नंबर नीचे डेस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा और हमने प्राइस अभी तैय किया है कि एराउंड 60 रूपीज हम के बनराज और आराइयार की बच्चों को बच्चों के लिए और हंडेड रूपीज पर चिक असिल के बच्चे के लिए तो यह असिल जो हैं यह दोनों परपस में हैं इसको आप अंडे के लिए भी रख सकते हैं और ऐसे सोक्या तोर पर भी रख सकते हैं यह अच्छे और इनका साइज तो आपको पता ही होगा जिसको थोड़ा सा आइडिया है असिल के बारे में यह वेश्ट पंजाब की एक वराइटी है फिलाल वेश्ट पंजाब पाकिस्तान में आता है लेकिन इसको ज्यादा तर माडरासी चिकन भी कहते हैं कोई-कोई इसको ज्यादा तर जो माडरास में है वहाँ भी यह चिकन को पाला जाता है लेकिन आप लोकल एरिया में इसको आप जितने भी ढूलेगे नहीं मिलेगा तो हमारे नमर में आप पंटार्च करिए अगर आपको धस बीस जाहिए वैसे तो पार्शल में भी शिबसे नहीं है आपunda ह Tagת करिया और फो नमर में आपपनटार्च करिए तो हम आपको बच्चे दे देंगे लेकिन अभी फिलाल जो है इसका प्राइस संदे रुपीज है लेकिन आप जितना डे ओल्ड चिकन लेंगे चिक लेंगे उसमें ख़ली उसका फीड का प्राइस हम जोड़ेंगे क्योंकि एक्स्परिमेंटल बेसिस में हैं तो आप हमसे कंटार्ट कर सकते हैं देखने के लिए धन्यवाद